हाई आज का टॉपिक है टॉप 10 BMLT कॉलजिस इंडिया इंडिया में कौन कौन से टॉप 10 कॉलजिस है जिसमें हम गौर्वर्मेंट और प्राइविट दोड़ों ही टाइप्स के कॉलजिस के बारे में बात करने वाले हैं तो BMLT दाट इस बाचे इन इसका करिकुलम काफी हद तक सिमिलर है आपको सोफिस्टिकेटेड मेडिकल लेबरेटरी एक्यूपमेंट या जो बड़े बड़े लेबरेटरी एक्यूपमेंट होते हैं उसे हैंडल करने के लिए जो भी नॉलेज इन स्किल की रिक्वाइमेंट हो दिये वह आपको सब्सक्राइब के साथ तो आप इस को करनी के लिए एलिजिबल हो देन 40 कॉलेज से जो बीएमेल्टी कोस कर वाद दी जिसमें 87 परसेटेज आपको प्राइवेट कॉलजे और कुछ ही गौर्मेंट कॉलिजे से जहांसा आप बीएमेल्टी कोस कर सकते हैं इस वीडियो में हम Top 5 Government Colleges के बारे में बात करेंगे and then Top 5 Private Colleges के बारे में बात करेंगे जहां से आप BMLT Course कर सकते हैं तो सबसे पहले हम Popular Government BMLT College से स्टार्ट करते हैं Number 1 पे है AIMS तो AIMS का तो नाम सभी नहीं सुना होगा Total Recently 13 AIMS है और यहां पे अगर आप BMLT या BSC in Medical Lab Technology Course करना चाते हैं तो आप AIMS भूबने इस्वर से कर सकते हैं Basically यहां पे आपको BSC in Medical Lab Technology Course ओफर करती है तो यहां पे total 10 number of seats से seats बहुत जादा अवेलेबल नहीं होती है और उस seat के लिए भी आपको entrance exam crack करना पड़ता है नमबर टू है पोस्ट ग्राजवेट इंस्टिटूट ओफ मेडिकल एजुकेशन आंड रुसर्च जो की चंडिगर में है ताट इस PGIMER चंडिगर अब इस कॉलेज मेडमिशन लेने के लिए भी अगेन आपको entrance exam देना है यहां पे आप BSC Medical Lab Technology Course कर सकते हैं और 2018 से यह second position पे ही है नेक्स्ट है Armed Force Medical College योगी पूने में है तो यहां से आप BMLT Course कर सकते हैं जोगी तीन साल का Course है और admission के लिए आपको registration करना होता है टोटल 30 number of seats है नमबर फोर्ट है आरेपर्ट Knowledge University तो यहां से आप 4 साल का BMLT Course कर सकते हैं तोटल अगर हम फीस की बात करें तो BMLT की 4 साल की टोटल फीस है 42.2 थाउसे तो फीस काफी कर में क्यूंकि गोर्मेंट कॉलेज है और कॉलेज भी काफी अच्छा है चलिए नमबर फिप्त पे है जवाहल लार इंस्टूट ऑफ पोस्ट ग्राजवेट मिडिकल एजुकेशन और रुसर्च जो की पॉंडिचेरी में है तो यहां से आप B.S.E. Medical Lab Technology Course कर सकते हैं जो की 3 साल का कूर्स होता है तो टोटल फीस की बात करें जहां से आप B.S.E. in Lab Technology या फिर B.M.L.T. कोर्स कर सकते हैं अब बात करते हैं प्राइवेट कॉलेजिस की तो नमबर 6 पे जो कॉलेज है वो है School of Nursing and Health Sciences और यहां से आप B.M.L.T. कोर्स कर सकते हैं तो फीस यहां की जो टोटल फीस है तो फोड़ा सा हाई है क्योंकि यह प्राइवेट कॉलेज है तो टोटल फीस है लगभग धाई लाग तो धाई लाग के आसपास आपका B.M.L.T. कोर्स की फीस लग जाती है नमबर 7 पे हैं लवली प्रोफेशनल यूड़िवरसिटी और यह एक प्राइवेट कॉलेज है तो फीस आपकी हाई होगी ही तो यहां पे आप B.H.C. Medical Lab Technology कोर्स कर सकते हैं और यहां पे Lateral Entry के थ्रू भी आपका Admission होता है तो अगर आपका Lateral Entry के थ्रू एडमिशन होता है तो टोटल जो कोर्स फी होगा B.H.C. in Medical Lab Technology का तो वो होगा 2,24,000 Otherwise आपकी जो टोटल कोर्स फी है वो है 3,36,000 और लेवलिक प्रोफिशन यूनिवरसिटी में इमिशन लेनी के लिए आपको L.U.N.S.T. का Interest Exam क्वालिफाई करना पड़ता है चलिए नमबर 8 पे है Dune Institute of Medical Sciences जो की देहरादूर में है और यहां से आप B.M.L.T. कोर्स कर सकते हैं टोटल अगरम कोर्स फी की बात करें तो लगभग 2,46,000,000 के आसपास आपकी कोर्स फी है और यह जो B.M.L.T. कोर्स है इस इंस्टिटूट में सारे 3 साल का कोर्स करवाया जाता है जिसमें से 6 मंस की आपकी ट्रेनिंग होती है तो नमबर 9 पे है आपका तान्योश्या यूनिवरसिटी वेस्ट बेंगॉल वेस्ट बेंगॉल में आपका ये जो न्योश्या यूनिवरसिटी है वहां से आप B.M.L.T. कोर्स कर सकते हैं तीन साल का और यहां पे जो टोटल फीस है वो 2,66,000 है तो फाइनली नमबर 10 पोजिशन पे है रामकृष्णा धर्माट फांडेशन यूनिवरसिटी जो की भोपाल में है तो यह एक प्राइविट कॉलेज है और यहां पे टोटल 50 नमबर उप सीट से टोटल फीस की बात करते हैं तो अभी तक अगर आपने इस चाहां को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लिजिए साथ इसाथ नोटिफिकेशन को भी ओन कर लिजिए इस चैनल पर कोर्से एक्जाम और कॉल्जे से रिलेटेड वीडियो आती रहती है साथ इसाथ गौर्मेंट जॉप से रिलेटेड जो भी विडियो इस चैनल पर आती रहती है आपका कोई भी डाउट है तो आप हुआ इंटाग्रां में पर फॉल्फ कर सकते या पिकमेंट ब紧िफ में आप अपने डाउट पूर सकते नेक्स्ट किस टॉपिक पर वीडियो चाहते हूँ वो भी टॉपिक आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं तो आज के लिए बस इतना हैं थाइंक्यों सो मुच आन टेक लिए